Intelligence चाहिए, 90% चाहिए, 95% चाहिए, यार क्यों चाहिए? आप, आप लोग अगर बहाना बनाते हो अपने दोस्तों के साथ घूमने जा रहे हो, बट घर में बोला है कि मैं ट्यूशन जा रही हूँ। अगर आपका ब्रेकअप हो रहा है, उस ब्रेकअप से आप बाहर कैसे आते हो और दूसरी कैसे पटाते हो, that is your EQ. Hello adults, class 12 psychology के Chapter 1 के लास्ट एपिसोड में आपका स्वागत है। अब हमने इंटेलिजेंस पढ़ा, हमने Variations in Psychological Attributes पढ़ा, और इस पर्टिकुलर वीडियो में हम सबसे इंपॉर्टेंट चीज पढ़ने वाले हैं, वो है Emotional Intelligence. Emotional Intelligence और Creativity क्यों जरूरी है पहले ये जान लो। Emotional Intelligence आपका सिर्फ एग्जाम में मार्क्स लाने के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, बल्कि ये आपकी पूरी की पूरी लाइफ गवर्न करने के लिए, आपकी थॉट प्रोसेस चेंज हो जाएगी अगर आपने ये वीडियो पूरा देख लिया और समझ लिया एक्चुअली जो मैं समझाना चाह रहा हूँ। Emotional Intelligence का इंपॉर्टेंस क्या होती है, Emotional Intelligence, इमोशनल क्वोशेंट क्या होता है, EQ क्या होता है, ये सारी चीज़ें और आपकी लाइफ में ये कैसे इंपैक्ट दे सकती है। सो इस वीडियो को अपने एकेडमिक के तौर पर मत सुनना, इस वीडियो को सुनना अपने लाइफ स्किल्स के तौर पर, अपनी अंडरस्टैंडिंग के तौर पर कि ये चीज़ें आपकी लाइफ में कैसे इंपैक्ट देने वाली है। ठीक है, so without any further ado let's start. Emotional Intelligence या इमोशनल क्वोशेंट जैसे हम चेक करते हैं, जैसे आईक्यू था, इंटेलिजेंस क्वोशेंट, कि अगर किसी का 100 आ गया तो उसका ओके मीन, मीन पे उसका इंटेलिजेंस आ रहा है, अगर उससे कम है तो वो कम, कम होशियार है, ज़्यादा है तो ज़्यादा होशियार है। थिंग्स इमोशनल क्वोशेंट में ना ऐसे कोई नंबर नहीं आते। इमोशनल क्वोशेंट होता क्या है और Emotional Intelligence क्या होता है पहले ये समझते हैं। सो आईक्यू और ईक्यू दो अलग-अलग चीज़ें हैं। आईक्यू वो है जो सब्जेक्टिव नॉलेज जिस बंदे के पास ज़्यादा होता है, जो आपका क्लास का टॉपर है उसका आईक्यू अच्छा होगा, उसको सब्जेक्टिव नॉलेज अच्छा होगा, उसकी अंडरस्टैंडिंग अच्छी होगी, जिसका इमोशनल क्वोशेंट होता है, ठीक है, उसका आईक्यू जरूरी नहीं है कि अच्छा हो, बट उसका ईक्यू के कारण वो लाइफ में बहुत सक्सेसफुल हो जाता है। ठीक है, इमोशनल क्वोशेंट मतलब कि आप अपने इमोशंस को किस तरीके से कंट्रोल कर पाते हो। ठीक है, अगर आपका ब्रेकअप हो रहा है, उस ब्रेकअप से आप बाहर कैसे आते हो और दूसरी कैसे पटाते हो, that is your EQ. Whereas अगर आईक्यू वाला बंदा है, उसकी आईक्यू अच्छी है बट ईक्यू कमजोर है, है ना, तो वो एक फेलियर के बाद हिल, हिल बी डिवास्टेटेड और शील बी डिवास्टेटेड। ठीक है, और जिनका ईक्यू कमजोर होता है, है ना, आईक्यू अच्छा हो कोई बात नहीं, बट अगर ईक्यू कमजोर है, इमोशनल क्वोशेंट कमजोर है, अपने इमोशंस पे कंट्रोल नहीं कर पाते हैं, these are the people who generally attempt और डू सुसाइड। एक रिसेंट एग्जाम्पल है, एक्चुअल उसका हमें पता नहीं है, बट जो सुनने में आया है वो ये है कि सुशांत सिंह राजपूत जो बहुत ही ब्रिलियंट बंदा था, आईक्यू बहुत अच्छा था उसका, he was an engineer, he was a very intelligent guy, but emotional quotient जो था उसका, जो Emotional Intelligence वाला पार्ट था वो उसका थोड़ा कमजोर था, एंड दैट्स वाई पूरी लाइफ में सक्सेसफुल होता गया, पढ़ाई में सक्सेसफुल हुआ, नंबर अच्छे आए, लोगों ने प्रेज किया, उसके बाद वो, आ, बॉलीवुड में आया, वहाँ पर उसको प्रेजल मिला, सब कुछ अच्छा चल रहा था। बट जैसे रिजेक्शंस स्टार्ट हुए, लोगों ने काम देना बंद किया, इमोशनल क्वोशेंट कमजोर हुआ और वहां से वो डिप होना चालू किया। And then he was not able और he was not ready to take on life और take on that failures, and then he committed suicide.
सो इमोशनल क्वेश्चन और इंटेलिजेंस क्वेश्चंस में ये डिफरेंस होता है। इमोशनल क्वेश्चन वाला जो आदमी होता है या जो बच्चा होता है या जो लड़कियां होती हैं, they come out with their problems soon enough and they find solutions. Whereas जो आईक्यू वाला होता है वो सोल्यूशन ही खोजता रहता है, वो बाहर नहीं आ पाता। ठीक है, आई समझ में? अब जब मैंने बोला कि रियल लाइफ में ये आपके साथ रहेगी, सो आईक्यू अगर आपका अच्छा है, ठीक है, सो आप जॉब कर सकते हो, अच्छा जॉब कर सकते हो, आप सीईओ के लेवल पर पहुंच सकते हो शायद, ठीक है। बट वहाँ पर जब आपको प्रेशर आएगा तो आप वो प्रेशर हैंडल नहीं कर पाओगे। क्यों? क्योंकि आपका ईक्यू कमज़ोर है। अगर, ठीक है, जितने भी साइंटिस्ट होते हैं, जितने रिसर्चर्स होते हैं, इनका आईक्यू बहुत अच्छा होता है, ठीक। वेयर एज जितने एंटरप्रेन्योर्स होते हैं, जो जो रिस्क लेने चाहते हैं, जिनको पता है कि रिस्क लेकर कैसे बाहर निकला जाए और कैसे सॉल्व किया जाए अपनी लाइफ की प्रॉब्लम्स को, उनका ईक्यू स्ट्रांग होता है, ठीक है। आगे समझ में आईक्यू और ईक्यू। सो अगर आपको अपनी लाइफ में अच्छा करना है तो आपका इमोशनल क्वेश्चन, इमोशंस को कंट्रोल कर पाना, अपनी फीलिंग्स को कंट्रोल कर पाना भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है। इसका ये मतलब नहीं है कि जिसको आप पसंद करते हो उसको जाकर ये बात ना बोलो। इमोशनल क्वेश्चन का मतलब कि आपको ये चीज़ ऑलरेडी पता है कि वो आपको पसंद करता है या नहीं करता है, उसके बाद आप डिसाइड कर रहे हो कि उसे बोलना चाहिए या नहीं बोलना चाहिए। इमोशनल क्वेश्चन कहता है कि आपके अंदर वो कैपेबिलिटी होनी चाहिए टू फेस दैट रिजेक्शन अगर अगले ने मना कर दिया, ठीक है। जिनका ईक्यू कमज़ोर होता है वो रिजेक्शन फेस नहीं कर पाते, and those were the people जो कई कई बार क्राइम कर जाते हैं, कई बार गलत कर जाते हैं किसी के साथ। सो ये, ये वो वाले लोग होते हैं जिनका इमोशनल क्वेश्चन कमज़ोर होता है। कई बार होता है ना कि हम एक छोटा बच्चा है घर में, उसकी सारी ज़रूरतें पूरी कर रहे हैं, उसको कभी हमने फेलियर सिखाया ही नहीं, उसे प्रॉब्लम क्रिएट होने ही नहीं दी, उसे सॉल्यूशन ही नहीं दिया। आपकी क्लास में भी होगा ये। वो बच्चा आगे जाकर कमज़ोर ईक्यू के साथ बढ़ता है और आगे जब उसके लाइफ में अचानक से प्रॉब्लम्स आती हैं, ठीक है, तो वो उस प्रॉब्लम्स को फेस नहीं कर पाता। इसलिए अगर आप देखो आपके स्कूल एनवायरनमेंट में भी जानबूझ के टीचर आपको जो है वो नंबर कम देता है, है ना, सो दैट आपको वो फेलियर का आभास रहे, आपको पता रहे कि यार मैंने तो हंड्रेड नंबर का लिखा था पर मुझे मिला एट्टी मार्क्स, मतलब मुझे इसमें कुछ करना पड़ेगा, कुछ आगे बढ़ना पड़ेगा, ठीक है। ये छोटी छोटी चीज़ें हैं जो आपकी इमोशनल क्वेश्चन को इम्प्रूव करती है, Emotional Intelligence को इम्प्रूव करती है। साथ ही साथ में अगर आपको ईआई पे काम करना है, आपके जो बेसिक मेडिटेशंस होते हैं, योगा है, ये सारी चीज़ें आपकी इमोशनल क्वेश्चन को इम्प्रूव करती है, लाइफ को झेलने में आपकी मदद करती हैं। सक्सेस जब तक चल रहा है तब तक बहुत अच्छा लगता है, पर जिस दिन फेलियर आता है आपका ईक्यू वहाँ पर इंपॉर्टेंट होता है। गिरने के बाद वापस उठने के लिए आपका ईक्यू इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। और हर कोई गिरता है, right. And one of the biggest reason why Elon Musk is successful is because of a high EQ. IQ तो है ही है उस बंदे में, बट ईक्यू भी उसका स्ट्रांग है। एंड बिकॉज ऑफ दैट जब उसके इनिशियली तीन चार रॉकेट फेल हुए, उसके बावजूद ही came up and he said कि नहीं मुझे पांचवा बनाना है, and then he got success.
So everyone who perceive और pursue the same thing over and over and over again is because of high emotional quotient. गलत हुआ कोई दिक्कत नहीं, फेल हुआ कोई दिक्कत नहीं, आगे बढ़ेंगे। अब समझ में आया कि ये लाइफ में कितना इंपॉर्टेंट है। सो ये तो हुई बात Emotional Intelligence की। इसके बाद हम बात करेंगे Special Abilities. इसमें क्या चीज़ें आती हैं? इसमें वो चीज़ें आती हैं जो आपकी करियर डिसीजन में भी उतना ही इंपैक्ट रखती हैं। करियर डिसीजन की अगर मैं बात करूं तो I have another channel name is Career Innova, आप सर्च कर सकते हो, वहां पर करियर रिलेटेड ही बात करते हैं, ठीक है। अब जब हम करियर की बात करते हैं या Special Abilities की बात करते हैं, यहाँ पर हम दो अलग-अलग चीज़ पर बात करेंगे। एक है एप्टीट्यूड और दूसरा है इंटरेस्ट। ये दोनों चीज़ें क्या होती हैं? एप्टीट्यूड मतलब आपका इंटेलिजेंस लेवल अच्छा हो या नहीं हो उससे मतलब नहीं है, बट आपको जो प्रॉब्लम दी जा रही है या जो सिखाया जा रहा है, जो ट्रेन किया जा रहा है, आप उसको कितने जल्दी सीख सकते हैं, that is your aptitude. अब एप्टीट्यूड होते बहुत सारे तरीके के, किसी को मैकेनिकल वाला काम जल्दी समझ में आता है, किसी को Creativity वाला काम जल्दी समझ में आता है, किसी की लॉजिकल रीजनिंग अच्छी होती है, किसी की वर्बल रीजनिंग अच्छी होती है। सो ये सारा जो है ये आपके एप्टीट्यूड में आ जाता है। जितने भी आपके गवर्नमेंट एग्जाम्स होते हैं या कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स होते हैं, अगर आपको पीएससी यूपीएससी की प्रिपरेशन करनी है, एप्टीट्यूड टेस्ट होता है। वही एप्टीट्यूड का मतलब कि आप किसी सिचुएशन में अगर आपको डाला जाए तो उस सिचुएशन से आप सोल्यूशन कैसे निकालोगे, दैट इज योर एप्टीट्यूड। हर व्यक्ति के अंदर अलग-अलग टाइप के एप्टीट्यूड होते हैं और तब हम इसको अटैच किससे करते हैं, हम अटैच करते हैं इंटरेस्ट से, ठीक है, कि यार मुझे ये चीज़ ना इंटरेस्ट आ रहा है। अब उस इंटरेस्ट जब मुझे आया तो मैं उसको सीखना चालू किया और जब मैंने सीखना चालू किया तो मैं सीख पा रहा हूँ, दैट इज योर एप्टीट्यूड। तो इंटरेस्ट और एप्टीट्यूड दोनों साथ-साथ में चलते हैं। हो सकता है आपको किसी चीज़ में इंटरेस्ट है बट आपका एप्टीट्यूड ना हो उस चीज़ के लिए, आपका किसी चीज़ में एप्टीट्यूड हो पर आपको इंटरेस्ट ना हो, दोनों चीज़ें पॉसिबल है। अब जब हम एप्टीट्यूड टेस्ट की बात करते हैं तो हम दो टाइप के एप्टीट्यूड टेस्ट की बात करते हैं। पहला इंडिपेंडेंट एप्टीट्यूड टेस्ट और दूसरा multiple aptitude test. Independent aptitude test का मतलब होता है कि जितने भी हमने एप्टीट्यूड की बात करी, for example mechanical aptitude, numerical aptitude, typing aptitude, ये सारे इंडिविजुअल हो गए, ठीक है। मल्टीपल में आपके पास एक या एक से ज़्यादा एप्टीट्यूड हो सकते हैं, जिसके तीन चार अलग-अलग टेस्ट हैं, जिसमें सबसे ज़्यादा जो देखा गया है या ये जो प्रैक्टिस होता है वो है डीएटी, डिफरेंशियल एप्टीट्यूड टेस्ट। ये क्या चेक करता है? ये चेक करता है आपकी numerical ability, verbal reasoning, abstract reasoning, clerical speed, mechanical reasoning, ये सारी चीज़ें चेक करता है। ये वही चीज़ें हैं जो आपकी पीएससी, यूपीएससी, कैट के एग्जाम्स में आपका एप्टीट्यूड जो चेक होता है वो यही चीज़ है। सो डीएटी जो है वही टेस्ट होता है जो आप कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर करते हो, ठीक है। सो एप्टीट्यूड दो टेस्ट जो है वो दो तरीके के, पहला इंडिपेंडेंट और दूसरा मल्टीपल, ठीक है। ये हो गया हमारा एप्टीट्यूड। इंटरेस्ट आपको समझ में आया, किसी चीज की तरफ फैसिनेशन होना इंटरेस्ट होता है। अब हम इस चैप्टर के लास्ट टॉपिक पर बात करते हैं और ये लास्ट टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है। दोस्तों मैं Vishal Pandey, एक क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट, और काउंसलर हूँ और इस चैनल पर मैं क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ की Psychology पढ़ाता हूँ। सो, अगर आपको मुझसे Psychology पढ़नी है इलेवेंथ या ट्वेल्थ की तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है, हिट दैट लाइक बटन। एक और इंपॉर्टेंट बात, आप नोट्स के लिए या ऐसे भी मुझे Instagram पर फॉलो कर सकते हो, जिसमें मैं नए अपडेट्स भी आते हैं और साथ ही साथ में आप जैसे स्टूडेंट्स के बहुत अच्छे अच्छे जो कमेंट्स आते हैं यूट्यूब वीडियोस पर, उसे भी मैं फीचर करता हूँ। सो अगर आपको भी इस लिस्ट का एक हिस्सा बनना है, सो किसी भी वीडियो पर जाकर वीडियो देखने के बाद उसमें कमेंट करना मत भूलना। आगे बात करते हैं Creativity के ऊपर। पहले Creativity को समझते हैं और फिर समझेंगे कि Creativity और Intelligence में क्या सिमिलैरिटी है, डिसिमिलैरिटी है। Creativity मतलब मैंने आपको एक सिचुएशन दी, उस सिचुएशन या उस प्रॉब्लम को आपने कितनी क्रिएटिव तरीके से एम्पलीफाई किया है या दूसरी नॉलेज को कैसे उसमें ग्रैब कर लिया या मिक्स कर दिया, दैट इज योर Creativity. तो Creativity क्या है? तीन या चार अलग-अलग चीज़ों को, अलग-अलग नॉलेज को, अलग-अलग अंडरस्टैंडिंग को आप एम्पलीफाई कर रहे हो या, या, या चेंज करके अपने नज़रिए से, अपने थॉट प्रोसेस से कुछ नया क्रिएट कर दे रहे हो, दैट इज योर Creativity. अब Creativity ज़रूरी नहीं है कि आपने सिर्फ ड्राइंग कर रहे हैं तो उसी में क्रिएटिव हो। हमें जनरली लगता है कि क्रिएटिव पर्सन वो हैं जैसे रविन्द्रनाथ टैगोर, ठीक है, या अल्बर्ट आइंस्टाइन, जो, जो किसी पर्टिकुलर फील्ड में अच्छा कर रहे हैं। बल्कि Creativity जो है वो छोटी से छोटी चीज़ में भी हो सकता है। आपके घर में जो पेंटर आ रहा है उसने पेंट किया है, एक बढ़िया सा डिज़ाइन बनाया है, ग्राफिक कुछ वॉल बनाया है, क्रिएटिव है, ठीक है। अगर उसने देखकर उस चीज़ को same to same copy paste कर दिया है तो उसका जो एप्टीट्यूड अच्छा है अगर वो कॉपी पेस्ट कर रहा है, बट अगर उसको मॉडिफाई कर रहा है तो वो क्रिएटिव है, कुछ नया कर रहा है। कई सारे टेक्सचर्स, स्कल्पचर्स, डिजाइन्स, पेंटिंग्स, ये सारा Creativity के अंदर आता है। साथ ही साथ में जो पोएट्स होते हैं, ठीक है, जो राइटर्स होते हैं, जो कुछ नया बिजनेस में लेकर आते हैं, ये सारे लोग क्रिएटिव हैं। जाकिर खान, सुहानी शाह, अभिषेक उपमन्यु, अंकुर वारिकू, ये सारे लोग क्रिएटिव लोग हैं। और अगर आप YouTube के अंदर Psychology पढ़ना चाहो, सारे चैनल एक बार देख के आ जाओ, और उसके बाद अगर आपको लगता है कि ये चैनल क्रिएटिव है तो मुझे नीचे कमेंट में ज़रूर बताना। तो ये पता कब चलता है कि कोई बच्चा है या कोई बड़ा है, वो, वो क्रिएटिव है या नहीं है, अगला क्रिएटिव है या नहीं है, कब से पता चलता है? So there are lot of research which has happened. तो अगर आपके घर में कोई छोटा बच्चा है, अगर आप उसको नोट करते हो या नोटिस करते हो तो आपको समझ में आएगा कि आप उसको कुछ बता रहे हो, वो अपने मन से कुछ नया बनाकर बता रहा है आपको, या वो कुछ बहाने बना रहा है जो आपने सिखाया भी नहीं हो, आपने कुछ और सिखाया था बस वो मॉडिफाई कर दे रहा है। जो बच्चे झूठ बहुत बोलते हैं, these are the creative people यार। झूठ बोलना चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट है, Creativity बढ़ती है इससे, ठीक है, बट हर जगह नहीं बोलना चाहिए ऑब्वियसली। आप, आप लोग अगर बहाना बनाते हो, अपने दोस्तों के साथ घूमने जा रहे हो बट घर में बोला है कि मैं ट्यूशन जा रही हूँ, सो आप थोड़े से क्रिएटिव हो सकते हो। अब बहाने कैसे बना रहे हो उस पर डिपेंड करता है। हमारे कुछ आ, मुझे याद है मेरा, मेरा एक फ्रेंड है जिससे अगर मुझे कोई बहाने बनाने होते हैं ना, so I, I just call him up और मैं बोलता हूँ यार ये, ये प्रॉब्लम है भाई, क्या बहाना बनाऊँ, and he gives me a lot of solutions, lot of कि यार ये एक काम कर, ये इस तरीके से बोलते ये यहाँ पे फंस सकता है, आ, तो इसको इस तरीके से घुमा के बोल दे तो ये तेरा बहाना बन जाएगा, ठीक है। और बिकॉज ऑफ दीज बहानेज he has helped me actually to get a girlfriend, <laughs> ठीक है। सो ये, ये होते हैं क्रिएटिव लोग जो बातों को ब-, घुमा सकते हैं। तो जो बच्चा होता है, छोटा बच्चा होता है, रिसर्चर्स ने ये बोला है कि जो छोटा बच्चा होता है वो भी क्रिएटिव होता है, वहाँ से उसकी क्रिएटिविटी डेवलप होनी स्टार्ट हो जाती है, बट वो कई बार बोल कर नहीं बताता, उसके एक्शन से आपको समझना होता है कि ये क्रिएटिव है या नहीं है, ठीक है। साथ ही साथ में कुछ ऐसे बच्चे होते हैं जिनको क्रिएटिविटी पता ही नहीं होती, उनकी वो किस चीज़ में क्रिएटिव है उनको पता नहीं होता, तो उनको ऐसी अपॉर्चुनिटीज़ देनी पड़ती है, ठीक है। उनको अलग-अलग जगह पर एडमिशन्स कराने होते हैं जहाँ पर वो अपना अंडरस्टैंडिंग दिखा सके। Dance classes, music classes, sports classes यहाँ पे भेजना पड़ता है जहाँ पे उसको अपॉर्चुनिटी मिले ताकि वो अपनी क्रिएटिविटी निखार सके या दिखा सके। अब क्या क्रिएटिविटी में भी वेरिएशंस होते हैं? कैसे पता चलेगा? क्या क्रिएटिविटी को इम्प्रूव किया जा सकता है? समझते हैं। सो, अगर हम वेरिएशंस की बात करें क्रिएटिविटी में तो ज़रूर होता है, बिल्कुल होता है। कुछ फैक्टर्स होते हैं जिसके कारण से बंदा क्रिएटिव होता है या उसकी क्रिएटिविटी डिफाइन करती है। इसमें दो चीज़ें होती हैं, हेरिडिटी और एनवायरनमेंट। तो हेरिडिटी मतलब अगर आपके मदर फादर या ग्रैंडफादर क्रिएटिव थे या किसी क्रिएटिव फील्ड में है, ठीक है, तो सिंगर का बेटा जो सिंगर बनेगा वो बिकॉज कि उसकी हेरिडिटी में वो क्रिएटिवनेस है, वो म्यूजिक उसके अंदर जुड़ा हुआ है। साथ ही साथ में जब वो बच्चा पैदा हुआ है वो हमेशा से देखता आया है कि उसके घर में रियाज चल रहा है, म्यूजिक का एक माहौल है, ठीक है, सो वो म्यूजिक सीखता जाता है, उसकी क्रिएटिविटी उसके बाद इंप्रूव होती है, ठीक है। सो हेरिडिटी और इन्वायरमेंट जो है वो क्रिएटिविटी बनाती है। तो क्या इसका मतलब कोई भी बंदा किसी भी लेवल पर क्रिएटिविटी सीख सकता है? जी नहीं। सो क्रिएटिविटी सीख पाना इज़ ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल कि आप अगर सोचो कि मैं एल्बर्ट आइंस्टाइन की तरह या शेक्सपियर की तरह या जावेद अख्तर की तरह क्रिएटिव बन जाऊंगा कुछ सीख कर, तो वो मुश्किल है। हाँ, आप जिस लेवल पर हो, जो आपका प्रेजेंट लेवल है, वहाँ से आप ऊपर जा सकते हो कुछ चीज़ें सीखने के बाद, ठीक है। तो अगर आपको फोटोग्राफी में इंटरेस्ट है, आपने फोटोग्राफी सीखना स्टार्ट किया है, सो आप एकदम एस फोटोग्राफर बन पाओ ये बहुत मुश्किल है, ठीक है, बट आप जिस जगह पर हो उससे ऊपर आप जा सकते हो। सो इसलिए ये भी कहा जाता है कि आपकी लड़ाई जो है या आपका जो चैलेंज है वो खुद पे होना चाहिए, ताकि आप अपने स्टेज से ऊपर जा सको, अपने प्रेजेंट लेवल से एक क्रिएटिविटी स्टेप ऊपर जा सको। अब क्रिएटिविटी और इंटेलिजेंस में क्या डिफरेंस है या क्या सिमिलैरिटी है वो समझ लेते हैं। इंटेलिजेंट वो है जो same to same copy paste कर सकता है, वो इंटेलिजेंट है, ठीक है। जो आपकी क्लास में जो सबसे इंटेलिजेंट बंदा होगा उसका क्या है कि वो जैसे बुक में लिखा हुआ है सेम टू सेम वो याद कर सकता है और उसको आंसर को लिख सकता है, वो इंटेलिजेंट है। वेयरएज क्रिएटिव कौन है? पढ़ा, समझा और अपने वर्ड्स में लिखा, नए तरीके से डिफाइन किया, नए तरीके से उसमें आंसर लिखा उसने, सो वो क्रिएटिव हो गया। ठीक। अब यहाँ पर भी सेम चीज़ है कि जिस बंदे का आईक्यू बहुत अच्छा है वो क्रिएटिव हो ये ज़रूरी नहीं है, बट जो बंदा क्रिएटिव है उसका आईक्यू अच्छा होना ज़रूरी है, क्योंकि जब आईक्यू होगा तो वो चीज़ों को पढ़ेगा, समझेगा ग्रास्प करेगा और फिर उसे मॉडिफाई करके एक नया चीज़ लेकर आ पाएगा। तो जो क्रिएटिव है वो इंटेलिजेंट होगा ही होगा, ठीक है। अब अगर आप साइकोलॉजिस्ट पढ़ रहे हो या साइकोलॉजिस्ट बनना चाह रहे हो, सो दो मूवीज़ हैं जो आपको देखनी बहुत ज़रूरी है और उससे समझना बहुत ज़रूरी है। पहला है तारे ज़मीं पर। बंदा इंटेलिजेंट नहीं था, कौन? आमिर खान नहीं, दूसरा बच्चा जो था, सो वो इंटेलिजेंट नहीं था बट क्रिएटिव था, ठीक है। समझ में आ रहा है, रिलेट कर पा रहे हो? और दूसरा, अगर आप एज अ Psychology पढ़ रहे हो तो आपको डियर ज़िंदगी एक मूवी है शाहरुख खान और आलिया भट्ट की, वो आपको देखना चाहिए, आपके बहुत काम आएगी। Psychology को समझने में, लोगों को कैसे समझा जाता है उसको समझने में आपको काम आएगा। आपका Creativity के लिए भी कोई टेस्ट हो सकता है, किसी टेस्ट से हम डिफाइन कर सकते हैं या बता सकते हैं कि बंदा कितना क्रिएटिव है, ये थोड़ा सा मुश्किल है। This is completely open ended, इसमें कोई क्लोज क्वेश्चंस नहीं हो सकते, क्लोज एंडेड क्वेश्चंस नहीं हो सकते। ओपन एंडेड क्वेश्चंस होता है जहाँ पर हम समझ सकते हैं कि बच्चा क्रिएटिव है या नहीं है, या बंदा क्रिएटिव है या नहीं है। तो उसे एक सिचुएशन दी जाती है, उस सिचुएशन में बंदा कैसा परफॉर्म कर रहा है उससे समझ में आता है वो क्रिएटिव है या नहीं है। आप किसी की Creativity कैसे चेक करते हो? यार ये बहुत अच्छी पेंटिंग बनाया है, यार इसकी ग्राफिक डिजाइनिंग बहुत अच्छी है, यार ये वीडियो एडिटिंग जो स्टाइल है ना सर का, ये बहुत अच्छा है, ठीक है। सो ये समझ में आता है कि बंदा कितना क्रिएटिव है, ठीक। तो ये ओपन एंडेड होता है कि आप सिचुएशन दे दो और छोड़ दो, तो वो ओपन एंडेड जो होता है उससे आप चेक कर सकते हो कि बंदा कितना इंटेलिजेंट है या कितना क्रिएटिवली इंटेलिजेंट है, ठीक है। दूसरा पॉइंट जो आपको इंटेलिजेंट और Creativity में फर्क बताता है वो है, तो जो इंटेलिजेंट बंदा होता है वो कन्वर्जेंट थिंकर होता है। कन्वर्जेंट मतलब कि बहुत सारी चीज़ों को लिया, एक साथ ऐसे ऐसे मिक्स किया और उसके बाद आंसर शीट में लिख दिया, ठीक है। मतलब पढ़ा, रटा रटा रटा, इकट्ठा किया और उसे आंसर शीट में सेम टू सेम लिख दिया, दैट इज इंटेलिजेंट। क्रिएटिव जो होता है वो डाइवर्जेंट थिंकर होता है। उसे एक चीज आप बताओगे उसके वो 50 वैल्यूज निकालेगा, 50 तरीके निकालेगा, 50 अंडरस्टैंडिंग निकालेगा और उसके बाद अपने समझ से उसे मॉडिफाई करके आपको लिख कर देगा। दैट इज डाइवर्जेंट थिंकर या क्रिएटिव थिंकर। सो इंडिया का जो एजुकेशन सिस्टम है ना, उसमें यही प्रॉब्लम है कि हम क्या करते हैं, हम डाइवर्जेंट थिंकिंग को उतना वैल्यू नहीं देते हैं एज ए एजुकेशन सिस्टम, हम कन्वर्जेंट थिंकिंग को वैल्यू देते हैं। सो इसलिए इंटेलिजेंस चाहिए, 90% चाहिए, 95% चाहिए। यार क्यों चाहिए? आप अपनी डाइवर्जेंट थिंकिंग को ओपन कर लो। अगर आपका क्रिएटिव थिंकिंग है तो उसको इम्प्रूव करो। अगर आपका इंटेलिजेंस लेवल नहीं है, आईक्यू नहीं है, तो उस पर उतनी मेहनत क्यों करना, जो है उस पर मेहनत करते हैं, ठीक है। सो ये हुई बात आपकी Creativity, Intelligence, और यहाँ पर ख़त्म होता है हमारा variation in psychological attributes chapter 1।